सभी भक्तों को श्रीशिवायनमस्तूभ्यम हर हर महादेव। जैसे कि आप जानते हैं, आठ है, आज आज है 8 मार्च, mahashivratri का पवित्र दिन, mahashivratri का विशेष दिन। इस विशेष दिन यदि आप ये उपाय करके आते हैं तो निश्चित रूप से आपके घर में वंश की वृद्धि, संतान की प्राप्ति तो होगी ही। यदि आपकी कोई मनोकामना है जो बहुत समय से रुकी हुई है, बहुत समय से रुकी है, जो पूर्ण नहीं हो पा रही, आपने अधिकतर उपाय कर लिए फिर भी पूर्ण नहीं हो रही, तो ये उपाय अवश्य ही करके आइए, आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण होगी। किस प्रकार से आपको ये उपाय करना है उसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में अवश्य ही देंगे। पर उससे पहले आप सभी को mahashivratri की हार्दिक बधाइयाँ, हार्दिक शुभकामनाएं। आप जो जो उपाय करें वो सभी उपाय सफल हो और बाबा आपके वो मनोकामना और वो सारी कामनाएं पूर्ण करे जिस कामना से आप ये उपाय कर रहे हैं। तो आज आपको दो उपाय का वर्णन करता हूँ। सबसे पहला क्या करना है आपको mahashivratri के दिन, यदि मान लीजिए आप पूजा करके आ गए हैं और फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो प्रदोष काल में करके आ जाना ये उपाय। और यदि पूजा करने से पहले ये वीडियो देख रहे हैं तो अपनी पूजा की थाली में ये दीपक अवश्य ही रख के लेके जाना। सबसे पहले तो एक दीपक लेना है आपको, और ये जो उपाय है वो है विशेष से भी विशेष मनोकामना की पूर्ति कराने वाला उपाय। दो बाती लेनी है आपको। अब बाती बनानी स्वयं है, बनी बनाई बाती नहीं लेनी, दो लंबी बात लेनी है जिनको अपने हाथों से बनाना है रुई से। बनाने के बाद में इन दोनों बातों को अपने हाथ में रखकर एक कर देना है, यानी कि दो बाती से हमको बनानी है एक बाती। एक बाती बनाना और फिर शिव जी के सम्मुख में रखना दीपक। दीपक रख के उसमें घी डालना, और ये जो दो बाती से आपने एक बाती बनाई है, इस एक बात को शिव जी के सम्मुख में ही दीपक में डालकर, घी डालकर, आपके मन की कामना कर कर, आपके मन की मनोकामना कर कर इस दीपक को प्रज्वलित कर देना शिव जी के सम्मुख में। mahashivratri के दिन यदि आप ये दो बाती वाला उपाय, दो बाती से एक बाती बनाकर ये उपाय करते हो तो आपकी मनोकामना, फिर वो वंश वृद्धि, संतान प्राप्ति या कोई भी हो, ए से लेकर जेड तक, वो अवश्य ही पूर्ण होगी। यदि मान लो यहाँ पर जगह ना हो तो इसी दीपक को प्रज्वलित करके बाबा की चौखट पर, जो बाबा शंकर के, जो महादेव के मंदिर की चौखट है, यानी कि उस चौखट पर अवश्य ही रखना। बाबा आपकी मनोकामना पूर्ण करेगा, या तो प्रदोष काल में या फिर जब भी आप सुबह जाएं शिव मंदिर में पूजा करने के लिए, तब ये दीप अवश्य ही प्रज्वलित करके आए। अगला दीप, अगला उपाय जो कि है 5 दीप वाला उपाय। 5 दीप यानी कि 5 दीपक आपको इस mahashivratri पर प्रज्वलित करने हैं। पहले तो आपको वो स्थान बताते हैं। पहला स्थान है बेलपत्री का स्थान। बेलपत्री के वृक्ष के नीचे प्रज्वलित कर सकते हो, नहीं तो शिव मंदिर में प्रज्वलित कर सकते हो, नहीं तो जो आपके घर का तुलसी का क्यारा है वहाँ प्रज्वलित कर सकते हो, नहीं तो आंवले के वृक्ष के नीचे प्रज्वलित कर सकते हो, नहीं तो आपके घर की चौखट पर प्रज्वलित कर सकते हो। तो आपको पांचों जगह के बता रहे हैं, पांचों जगह पे आपको लंबी बाती के दीप लेने हैं पांच, जिसमें घी डाल लेना है, वंश वृद्धि और धन की प्राप्ति, केवल ये दो ही कामना इससे पूर्ण कर सकते हो आप। पांचों दीप लेने के बाद में उनमें घी डालने के बाद में ये पांचों दीप एक ही स्थान पर जलेंगे। पांचों दीप में लंबी बाती डालकर और घी डालकर या तो बेलपत्री के वृक्ष के नीचे प्रज्वलित कर दो, या फिर शिव मंदिर में शिव जी के सम्मुख में प्रज्वलित कर दो। यदि शिव जी के मंदिर में भी आप प्रज्वलित कर रहे हो तो शिव जी की चौखट पर जरूर ये दीप रखना, शिव जी के सम्मुख में प्रज्वलित कर कर। यदि आंवले के वृक्ष के नीचे प्रज्वलित कर रहे हो तो वहाँ पे कर दो, नहीं तो फिर जो आपके घर में तुलसी का क्यारा है उस तुलसी के क्यारे के पास में रखकर ये पांच दीप प्रज्वलित कर दो, आपके मन की कामना करते हुए, आपके मन की अभिलाषा करते हुए। उसके साथ ही साथ आपको क्या करना होगा, यदि मान लो इन किसी भी जगह पे आप ये दीप प्रज्वलित नहीं कर पा रहे तो फिर क्या करना है आपको, आपके घर में जो आपका मंदिर है उस मंदिर के सम्मुख में यानी कि मंदिर के पास में ही पांचों दीप प्रज्वलित करना, शिव और शक्ति का स्मरण करते हुए। और उसके बाद में जो आपका घर है, घर का मुख्य द्वार है, मुख्य द्वार पर ये पांचों दीप रख देना। दीप की बाती आपके घर की तरफ रखना, घर के विपरीत नहीं, यानी रोड की तरफ मत रखना, आपके घर की तरफ रखना। पांचों दीप प्रज्वलित करके शिव शक्ति का स्मरण करके बाबा आपकी मनोकामना, आपकी संतान प्राप्ति की कामना अवश्य ही पूर्ण करेगा। यदि आप ये पांच दीप प्रज्वलित कर लेते हो या फिर वो एक दीप जिसमें दो बाती को मिलाकर एक बाती बनाई जाती है, बाबा आपकी कामना पूर्ण करे। ये उपाय आज के दिन ही करना है, mahashivratri वाले दिन ही करना है। अवश्य कीजिए इस उपाय को। तब तक के लिए आप सभी को mahashivratri की हार्दिक शुभकामनाएं। सभी श्रीशिवायनमस्तूभ्यम। हर हर महादेव।